हेलो फ्रेंड्स, आज है 8 अगस्त और आज के दिन हुए देश विदेश की प्रमुख ऐतिहासिक घटनाओं को जानेंगे। ये वीडियो आपके जानकारी और ज्ञान के लिए बड़ा ही महत्वपूर्ण होने वाला है। आइए दोस्तों, इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। 8 अगस्त 2003 को 15 छोटे छोटे देशों ने संयुक्त राष्ट्र संघ में ताइवान की सदस्यता का समर्थन किया था तथा 8 अगस्त 2002 को ताइवान आज़ाद होने के लिए जनमत संग्रह योजना के पीछे से हटा था तथा इसी दिन 8 अगस्त को जापान ने चीन को पराजित करके एशिया कप फुटबॉल जीता था तथा अठारह को जनेवा में रेड क्रॉस की स्थापना हुई थी तथा इसी दिन 1900 में बोस्टन में पहले डेविस कप श्रृंखला की शुरुआत की गई थी तथा 8 अगस्त उन्नीस को ही पाकिस्तान ने अपने राष्ट्रीय ध्वज को मंजूरी दी थी तथा इसी दिन 2010 को तिब्बत के गंजू प्रांत में भारी बारिश के बाद हुई भूस्खलन में 100 लोगों की मृत्यु हो गई थी तथा लगभग 2000 लोग लापता हो गए थे तथा 8 अगस्त 1942 को मोहनदास करमचंद गांधी ने स्वराज या पूर्ण स्वतंत्रता का आह्वान के जवाब में ब्रिटिश शासन के खिलाफ भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत की थी। आज के दिन हुए प्रसिद्ध व्यक्तियों के जन्म उन्नीस सौ उनचास को बारहवीं और तेरहवीं लोकसभा के सदस्य प्रसन्न आचार्य का जन्म हुआ था तथा इसी दिन दक्षिण अफ्रीका की अभिनेत्री चार्लीज थेरिन का जन्म 1975 को हुआ था तथा भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक राजीव महर्षि का जन्म आज के ही दिन 1955 को हुआ था तथा भारतीय क्रिकेटर सुधाकर राव का जन्म इसी दिन उन्नीस सौ बावन को हुआ था। आज के दिन हुए प्रमुख व्यक्तियों के निधन। 8 अगस्त 2021 को अनुपम श्याम भारतीय फिल्म और टीवी कलाकार थे जिनका निधन हुआ था तथा 8 अगस्त 2000 को एस निजलिंगप्पा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उन्नीस सौ अड़सठ से उन्नीस सौ उनहत्तर में अध्यक्ष रहे, उनका निधन हुआ था। तो दोस्तों, आज के देश विदेश की प्रमुख ऐतिहासिक घटनाओं में बस इतना ही। मिलेंगे कल के नई रोचक घटनाओं के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।